Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
नमस्कार, Aaj Tak Radio का स्पेशल podcast कोरोना कवरेज लेकर हाजिर हूँ। मेरा नाम है खुशबू। इस स्पेशल podcast में बात होती है कोरोना से जुड़ी वो हर खबर पर जिसे जानना आपके लिए ज़रूरी है, चाहे वो कोई मेडिकल रिसर्च हो, कोरोना केसेस के घटते बढ़ते मामले का एनालिसिस हो या फिर वैक्सीन की रफ्तार हो, सब कुछ कवर करते हैं हम। अब देश में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, नए वेरिएंट्स भी एंट्री ले रहे हैं, भारत में डबल म्यूटेंट स्ट्रेन भी मिला है। आलम यह है कि रोजाना कई हजार से ज्यादा मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित मरीज अस्पताल में भर्ती भी हो रहे हैं। फिर से वही दौर जो हमने पिछले साल देखा था। दुनिया भर की बात करूं तो अब तक 12 करोड़ लोग जो हैं इस वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। इसमें से ज़्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई है, लेकिन जो इस वायरस से बच गए और ठीक हो गए उनका पीछा कोविड ने फिर भी नहीं छोड़ा। कई बार हमने आपको कोविड सर्वाइवर से बात भी करवाई है जिन्होंने कोविड से ठीक होने के बाद कई सिम्टम्स की शिकायत की थी, जिसे post covid symptoms भी कहते हैं। और कभी-कभी ये इतने सीवियर होते हैं कि बहुत लंबे समय तक लोगों को डेली एक्टिविटीज़ करने में भी प्रॉब्लम होती है। इसके लिए कई post covid care clinics Bharat में बने भी, ताकि ये समझा जा सके कि ये कैसे सिम्टम्स होते हैं और patients को किस तरह की हेल्प दी जा सकती है। आज बात हम इसी टॉपिक पर करेंगे क्योंकि जामा ने एक रिसर्च की है जिसमें उन्होंने हॉस्पिटलाइजेशन से बाहर आए लोगों को स्टडी किया है और जाना है कि किस तरह के प्रॉब्लम्स लोगों को झेलने पड़ते हैं और कैसे हम अपने ट्रीटमेंट और फॉलो अप में बदलाव कर कर इनकी केयर कर सकते हैं, क्योंकि post covid symptoms इतने हल्के भी नहीं होते कि इन्हें इग्नोर किया जा सके। इस रिसर्च को समझने के लिए मैंने बात की डॉक्टर अविरल वत्स से, जो यूके के नेशनल हेल्थ सर्विस में एक डॉक्टर हैं और कोविड से जुड़ी हर वो खबर पर नज़र रखते हैं जिसे जानना आपके लिए ज़रूरी भी है। मैंने डॉक्टर से पहला सवाल जामा के रिसर्च से जुड़ा ही पूछा और ये पूछा कि कैसे ये स्टडी की गई है।
जी, ये जो journal of American medical association की जो स्टडी आई है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि उन्होंने आ, हम कहें कि जो post covid symptoms हैं या लॉन्ग कोविड जिसको कहा जाता है उसकी उसका एनालिसिस किया है। तो उन्होंने तकरीबन ये पेरिस के एक हॉस्पिटल में स्टडी की गई बाय the way, और ये जो patients थे वो, वो एक जो सर्ज हुई थी वहाँ पे, उनके जो patients थे हॉस्पिटल में एडमिट और वो डिस्चार्ज हो गए थे, उन पे ये स्टडी की गई है। तो तकरीबन 834 ऐसे पेशेंट थे जो एलिजिबल थे इस सर्वे के लिए। आ, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आ, अलग से स्ट्रिक्ट था। तो उसमें काफ़ी तरह के patients जिनकी जैसे मान लीजिए जल्दी डेथ हो गई या उनको कैंसर था या और ऐसी कॉम्प्लिकेशन थी, उनको नहीं लिया गया। तो जो patients डिस्चार्ज हो गए वो इसमें इंक्लूड किए गए और 834 में से तकरीबन 478 ऐसे केसेस थे जिन्होंने कंसेंट दी, जिन्होंने अपना जो राज़ी हुए इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए।
उनमें फिर एक टेलीफोन सर्वे किया गया और उनमें ताकि ये देखा जाए कि उनमें पोस्ट कोविड के जो सिम्टम्स हैं वो प्रेजेंट हैं कि नहीं हैं। उनमें से तकरीबन 50 प्रतिशत ऐसे थे पेशेंट्स जो जिनमें एक कोविड का सिम्टम एटलीस्ट पाया गया। और फिर जो वो 50 प्रतिशत पेशेंट्स थे जिनमें सिम्टम एक पाया गया, उनको फिर हॉस्पिटल में या क्लिनिक में बुलाया गया और आगे के टेस्ट्स और सर्विस करने के लिए वो टेस्ट्स क्या थे? वो एक चार तरह के अलग अलग चीज़ें थी। एक तो सबसे पहले वो सारे पेशेंट्स को जिनमें एक कोविड का, पोस्ट कोविड या लॉन्ग कोविड का सिम्टम पाया गया, उनकी डिटेल में हिस्ट्री ली गई, उनके सिम्टम्स की हिस्ट्री ली गई और उनकी फ़िज़िकल एग्जामिनेशन की गई देखने के लिए कि और क्या है। उनमें एक अलग अलग तरह के सर्वेस किए गए, जैसे क्वालिटी ऑफ़ लाइफ कैसी है, थकावट का सर्वे अलग से हुआ, सांस में दिक्कतें आती हैं उसका सर्वे अलग से किया गया, समझ को लेकर, कॉग्निशन को लेकर, उनकी अटेंशन, सतर्कता को लेकर, उनकी याददाश्त, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, तो अलग अलग तरह के न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स को लेकर सर्वेस थे, वो किए गए। तीसरे नंबर पर उनके जो फेफड़ों का फंक्शनिंग थी, जिसको कि हम पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट्स के नाम से जानते हैं, वो किए गए देखने के लिए कि उनकी फंक्शनिंग कैसे काम करती है। और साथ में हाई रेजोल्यूशन सीटी चेस्ट की की गई, फेफड़ों की की गई देखने के लिए कि फेफड़ों की स्थिति कैसी है। और साथ में ये भी जिन पेशेंट्स में दिल की बीमारी के सिम्टम्स थे, उनमें एक हम जो कहते हैं ट्रांसथोरेसिक इकोकार्डियोग्राम, जो कि दिल का स्कैन कह लीजिए, इको की गई उन पेशेंट्स में जिनमें कार्डियक सिम्टम थे, और जो फिर इसके रिजल्ट्स थे उसको इन्होंने एनालाइज किया। और हमें याद रखने की बात यह है कि ये सारे पेशेंट्स कोविड में हॉस्पिटल में एडमिट थे या आईसीयू में एडमिट थे, और उनके डिस्चार्ज होने के तीन से चार महीने के बीच में उनको कांटेक्ट करके ये सब स्टडी किया गया।
डॉक्टर, स्टडी की मेजर फाइंडिंग्स क्या निकल कर आए हैं?
जी देखिए, जो अगर वैसे मोटा मोटा देखें तो जो लॉन्ग कोविड का जो जनरल एक्सपीरियंस है उसमें ये माना जाता है कि ये भी हो सकता है कि कोविड होने के बाद आप काफ़ी समय तक काम पे ना जा सकें, तो प्रोलॉन्ग्ड वर्क एब्सेंस हो सकती है, फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ भी आ, पाई गई हैं लोगों में, और इमोशनल इफ़ेक्ट्स भी पाए जाते हैं। ये ये एक जनरल सी एक जनरल ऑब्जर्वेशन है वर्ल्ड ओवर्स में, वर्ल्ड ओवर से पोस्ट कोविड केसेस में। लेकिन इस स्टडी में जो उन्होंने आ, पाया है उसमें जो मेन सिम्टम्स पाए गए थे वो लार्जली मोटे तौर पर फटीग, थकावट होना, जो कि एक तीस इकतीस प्रतिशत पेशेंट्स में पाया गया, वो था थकावट उनको काफ़ी रह रही थी, उनको कॉग्निटिव डिफ़िकल्टीज़ थी, समझ की डिफ़िकल्टीज़ थी, और फिर साथ में सांस की भी, सांस चढ़ने की जो प्रॉब्लम थी वो भी एक पंद्रह सोलह प्रतिशत लोगों में पाई जा रही थी, जो कि काफ़ी सिग्निफिकेंट है। और ये तीन जो थे वो मेन सिम्टम्स पाए जा रहे थे, लेकिन जो जैसे मैंने पहले कहा कि फिर सर्वे किए गए, जैसे क्वालिटी ऑफ लाइफ का सर्वे किया गया, तो उसमें सबसे जो मुश्किल आ रही थी, जैसे वो डेली लिविंग की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो उनको करने में दिक्कत आ रही थी, उसमें थकावट महसूस हो रही थी। तो जो उनकी फंक्शनिंग है, जैसे आप घर में कुछ काम कर रहे होते हैं, घर के काम या बाहर के जो भी आप डेली लिविंग के काम करते हैं, उसमें दिक्कत आ रही थी। और फटीग के ही सर्वे में उन्होंने ये भी देखा कि लोगों की जो मोटिवेशन थी वो बहुत कम हो गई थी, उस पर काफ़ी बुरा असर था। और जब मोटिवेशन कम होती है तो कई तरह के मेंटल हेल्थ इश्यूज सामने आने शुरू हो जाते हैं, जिसमें डिप्रेशन और एंग्जाइटी भी एक हो सकते हैं। उसके बाद जो सर्वेज और किए गए जैसे स्पेसिफिक कंडीशंस को लेकर, तो उसमें नींद की डिस्टर्बेंसेस जो कि 50% से ऊपर लोगों में देखी गई, आ, समझ की इम्पेयरमेंट, कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट जो हम कहते हैं, वो पाई गई काफ़ी, तकरीबन 40% लोगों में। एंग्जाइटी जो स्पेशली जो आईसीयू से डिस्चार्ज होकर पेशेंट्स गए थे, उनमें एंग्जाइटी एक 20-23% लोगों में पाई गई, डिप्रेशन भी था, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर जो कि एक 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 स्ट्रेसफुल एक्सपीरियंस के बाद आपको एक ख़ास किस्म की डिसऑर्डर होता है, वो उनमें पाया गया। और साथ में एक एक मस्कुलर वीकनेस होती है जो कि आईसीयू रिलेटेड, जिसको हम न्यूरोपैथी कहते हैं, जिनमें स्पेशली जो लोग इंटूबेट होते हैं, जिनमें वो आर्टिफिशियली सांस देने की जो नली है वो डाली जाती है, उनमें वो भी पाई गई। साथ में जैसे मैंने पहले कहा था कि जब हमने चेस्ट उन्होंने सॉरी चेस्ट सीटी किया जो कि हाई रेजोल्यूशन था, तो चेस्ट की जो एबनॉर्मेलिटीज़ थी वो काफ़ी बड़ी मात्रा में थी। तकरीबन तिरसठ प्रतिशत जो पेशेंट थे उनमें अभी भी जब हम कहें कि जो लंग्स के अंदर की जो इन्फ्लेमेशन थी वो पाई जा रही पाई जा रही थी। हालांकि जो उनके फंक्शन के टेस्ट थे कि फेफड़े फंक्शन कैसे कर रहे हैं, वो बड़े बड़ी मात्रा में वो सुधर गए थे और वो काफ़ी हद तक जो था वो ठीक था। तो उसका इसका मतलब ये है, ये निकाला जा सकता है कि जो सीटी है, हाई रेजोल्यूशन सीटी, वो काफ़ी डिटेल में चीज़ें देख सकती है, लेकिन जो फंक्शन था वो काफ़ी बेटर हो चुका था। और जो मैंने पहले जैसे मेंशन किया कि कुछ कार्डियक इको इको भी की गई थी, तो उस उसमें वो ज़्यादा असर नहीं देखा गया कि जो पोस्ट कोविड या लॉन्ग कोविड के पेशेंट्स थे उसमें हार्ट और किडनीज़ के ऊपर कोई ज़्यादा बुरा असर जो हम कहें वो नहीं पाया गया। तो ये मोटे मोटे तरी तौर पे जो थी, जब हम कहें कि इसकी इसकी फाइंडिंग्स थी। और अगेन टू सबको मतलब रिमाइंड करवाने के लिए कि जो इम्पैक्ट था वो फिज़िकल, कॉग्निटिव यानी कि दिमाग के ऊपर और इमोशनल सिम्टम्स का जो था इम्पैक्ट, ये काफ़ी पाया गया।
डॉक्टर, हमारा एज, जेंडर जो है वो कैसे इम्पैक्ट करता है पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के बाद?
जी, जो हमारा एज, जेंडर या जो कोमॉर्बिडिटीज़ हैं उसका इम्पैक्ट तो डेफिनेटली है पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के बाद जो कोविड के पेशेंट्स हैं। लेकिन इसकी अभी अभी कुछ पुख्ता जो ट्रेंड्स हैं वो इतने मतलब हम कहें कि डाटा के हिसाब से क्लियर नहीं है, लेकिन हाँ एक्सपेक्टेड यही है कि जो ज़्यादा एज वाले लोग होंगे, पचास से ऊपर, साठ से ऊपर या उससे भी ज़्यादा एज वाले लोग होंगे, मेल्स जो हैं और जिनमें डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन या इम्यून इम्यून डेफिशिएंसी की जो डिजीज़ हैं वो, या कार्डिक डिजीज़ हैं, ये वाली जो कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, इवन ओबेसिटी है, तो ये वाले जो पेशेंट्स हैं इनमें जो पोस्ट कोविड हॉस्पिटलाइजेशन के बाद का भी जो इम्पैक्ट है वो ज़्यादा सीवियर होने की जो हम कहें कि अंदेशा हो सकता है। लेकिन ये वाली स्टडी ने अभी इन चीज़ों के ऊपर कुछ ख़ास कमेंट नहीं किया, लेकिन अगर हम लॉजिकली सोचें तो वही लोग जो ज़्यादा हाई रिस्क पे हैं वो हॉस्पिटलाइजेशन या आईसीयू एडमिशन्स के बाद उन पे जो इम्पैक्ट है हॉस्पिटलाइजेशन या कोविड का, तो वो ज़्यादा रहने का अंदेशा है। और वो जो इम्पैक्ट्स हैं वो वही हैं जो जो बीमारियां मैंने पहले या सिम्टम्स जो पहले गिनाए, same symptoms but with more severity in in the age, gender और बाकी कोमॉर्बिडिटीज़ की जो कैटेगरीज हैं, इनमें ये सिम्टम्स ज़्यादा सीवियर देखे जा सकते हैं।
पोस्ट कोविड के बाद भी किन वजहों से हॉस्पिटल में जो है री एडमिशन की ज़रूरत पड़ती है?
जी, जो पोस्ट कोविड रीहॉस्पिटलाइजेशन का जो डेटा है वो इस स्टडी में नहीं है, लेकिन एक दूसरी स्टडी थी वो भी जामा जो है journal of American medical association का जो जर्नल है उसी में एक और स्टडी छपी थी छपी थी जिसमें उन्होंने पोस्ट कोविड रीहॉस्पिटलाइजेशन, दोबारा से जो एडमिशन होती है कोविड के बाद, उसके ऊपर उन्होंने स्टडी की थी, जिसमें जो मेन कारण था वो सबसे बड़ा कारण फिर से कोविड होने का था। उनको दोबारा से कोविड होने का जो डायग्नोसिस मिला उसके कारण रीएडमिशन हुई। उनमें सेप्सिस था जो कि हम कहें कि खून के अंदर इन्फेक्शन बढ़ गया था, वो था कारण री रीएडमिट होने का। फेफड़ों में निमोनिया होना और इवन हार्ट फेलियर, ये चार बड़े कारण थे जिसके कारण पेशेंट्स को रीएडमिट होना पड़ा था। और ये ये भी काफ़ी बड़ी स्टडीज़ थी, एक 2000 के ऊपर के केसेस को देखा गया था। और इसमें ये भी पाया गया था कि अगर ये पोस्ट कोविड रीहॉस्पिटलाइजेशन को अगर हम कंपेयर करें कि मान लीजिए नॉन कोविड निमोनिया या हार्ट फेलियर के पेशेंट जब डिस्चार्ज होकर वापस एडमिट होते हैं तो उनके नंबर्स के साथ कंपेयर करें तो पाया गया कि कोविड के जो नंबर्स हैं वो थोड़े कम हैं पहले दस दिन में रीएडमिशन के, जो बाकी बाकी जो बीमारियां हैं उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो सॉरी जो कोविड के हैं वो रीएडमिशन के नंबर्स जो हैं वो थोड़े ज़्यादा हैं, लेकिन जो सर्वाइवल है वो कोविड की रीएडमिशन की ज़्यादा थी कंपैरिजन के निमोनिया या हार्ट फेलियर के अगर पेशेंट्स को देखें तो। मेन कारण जो पोस्ट कोविड रिहॉस्पिटलाइजेशन का था वो जैसे मैंने पहले कहा कि चार चार ही मेन कारण थे, कोविड, सेप्सिस, निमोनिया, या हार्ट फेलियर। ये चार मेन कारणों के कारण लोगों को फिर से हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ा।
डॉक्टर, जब लोग ठीक हो रहे थे तो कोरोना से पोस्ट कोविड केयर क्लिनिक्स भी बनाए गए थे। आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं? ये कितना यूज़फुल रहा है और जब पेशेंट्स के पोस्ट केयर की बात हो तो?
जी, जो ये पोस्ट कोविड केयर क्लिनिक्स जो हैं या फॉलोअप क्लिनिक्स जो हैं, ये इनमें थोड़ी कंट्रोवर्सी भी है। वो ये है कि क्योंकि ऑलरेडी पैंडेमिक के चलते जो हेल्थ सर्विसेज हैं बहुत उन पे बोझ है और इसके चलते आप ऐसे क्लिनिक्स और रन करना चाह रहे हैं तो नेचुरली रिसोर्सेज जो हैं वो वो लिमिटेड होते हैं। तो और इसका अगर हम एविडेंस की तरफ देखें तो लॉन्ग टर्म जो आउटकम्स हैं patients की ऐसे ऐसे क्लिनिक्स में, उसके ऊपर कोई इतना ख़ास एविडेंस नहीं है कि उसमें ये आ, कुछ पॉजिटिव रोल अदा करते हैं। तो इसलिए ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, लेकिन हमें ये मालूम ज़रूर है कि ये जो क्लिनिक्स होते हैं ये बहुत ही अहम हिस्सा हैं हमें जो बीमारी है उसके उसके बारे में और डिटेल में समझने में कि वो कैसे पैन आउट कर रही है। हमें ये भी जैसे हम कहें कि एक नॉलेज करने में एक मौका मिलता है और पेशेंट्स के जो एक्सपीरियंसेस हैं उसको समझने में हमें मौका मिलता है। जो फॉलो अप क्लिनिक्स हैं वहाँ पे ये सब चीज़ें हम जो स्टडी स्टडी कर सकते हैं और और ये भी हम वहीं पे ये जान सकते हैं कि जो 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 ट्रीटमेंट की डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ थी कोविड की या वो कैसे उनका क्या इफ़ेक्टिवनेस रही, तो ये जानने के लिए भी ये जो फॉलो अप क्लिनिक्स हैं वो काफ़ी कारगर होते हैं। और अगर हम और थोड़ा अगर हम थोड़ा ध्यान से सोचें तो जो फैमिलीज़ हैं, जो पेशेंट के और बाकी के अराउंड उनके जो लोग हैं उनको कैसे सपोर्ट की जा सकती है, उनको सपोर्ट की जाती है इन इन क्लिनिक्स के थ्रू। और जो COVID-19 जो डिज़ीज़ है वो एज इट इज़ हमारे लिए बिल्कुल नई डिज़ीज़ है, तो उसकी जो लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट है वो कैसे पैन आउट करती है, उसके जो आगे आफ्टर इफ़ेक्ट्स क्या हैं, उन सबको समझने के लिए जो फॉलो अप क्लिनिक्स हैं वही वो वो बहुत कारागार हैं। तो मेरे हिसाब से they were they they are very important और बाकी की जो क्रॉनिक डिजीज़ हैं उसके भी होते हैं। तो ये एक बैलेंस करने की बात है कि हालांकि जो क्लिनिकल आउटकम है उसमें शायद पेशेंट की क्लिनिकल आउटकम में उतना एविडेंस नहीं है हमारे पास कि ये हेल्पफुल होते हैं, लेकिन इनके और भी रोल्स हैं जो कि सपोर्टिव रोल्स हैं जो कि बहुत अहम हैं और वो हम किसी और तरीके से पूरा नहीं कर सकते।
डॉक्टर, आप यूके में हैं तो वहाँ पर कैसे नियम है पोस्ट कोविड हॉस्पिटलाइजेशन के लिए? लोगों की कैसे केयर की जा, जाती है जब वो हॉस्पिटलाइजेशन से बाहर निकल कर आते हैं?
जी देखिए, यूके में ऐसा कुछ स्पेसिफिक नियम नहीं है कि पोस्ट कोविड हॉस्पिटलाइजेशन के लिए, लेकिन इतना ज़रूर है कि यहाँ पे काफ़ी बड़ी बड़ी स्टडीज़ भी चल रही हैं। एक एक टेन थाउजेंड patients को रिक्रूट करने की स्टडी है पोस्ट कोविड को समझने के लिए, और यहाँ पे भी पोस्ट कोविड हॉस्पिटलाइजेशन की एक स्टडी की गई थी जो अभी पीयर रिव्यू नहीं हुई है तो उसमें भी यही पाया गया है कि काफ़ी बड़ी मात्रा में लोगों को सिमिलर सिम्टम्स हो रहे हैं, जैसे हमने पहले बात की है। तो यहाँ पे भी जो फॉलोअप क्लिनिक्स हैं, वो जैसे अगर किसी को सांस की दिक्कत रही है तो वो रेस्पिरेटरी क्लिनिक्स में फॉलोअप हो जाता है, किसी को फटीग की प्रॉब्लम है तो फिजियोथेरेपी वालों में फॉलोअप हो रहे हैं। लेकिन एक एक सिस्टमेटिक तरीके से पोस्ट कोविड लॉन्ग कोविड को डील करने का जो एक हम यूके में मैं कहूँ कि एनएचएस वाइड नेशन वाइड कोई अभी सिस्टम यहाँ भी पूरी तरह से तैयार नहीं है जिसमें हम बोल सकें कि कोई भी पेशेंट आता है तो वो उसकी ये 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 गाइडलाइंस हैं, वो अभी भी वर्क अंडर अंडर कंस्ट्रक्शन ही कहूँगा मैं, अंडर रिसर्च है। क्योंकि इसमें अनप्रडिक्टेबिलिटीज़ अभी भी बहुत हैं और अभी हम अभी हम कोविड से ही बहुत बड़ी, बड़े लेवल पर अभी जूझ रहे हैं। तो पोस्ट कोविड की अभी आने वाले कुछ महीनों में लॉन्ग कोविड, पोस्ट कोविड को लेकर नई गाइडलाइंस, नए सिस्टम जो हैं वो अभी और डेवलप होने बाकी हैं।
अभी आपको क्या लगता है कहाँ कमी है जब बात होती है मरीजों के केयर के लिए और क्या ज़रूरत है ताकि इस बीमारी से जूझ रहे लोगों को हेल्प मिल सके? क्या हमारे अप्रोच यानी डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन में बदलाव लाने की ज़रूरत है अभी?
ये <laughs> बहुत ही मैं कहूँ कि बहुत ही डाइवर्स क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए ये जो पहले तो हमें ये हमें बिल्कुल हमेशा दिमाग में रखना चाहिए कि ये जो बीमारी है, हालांकि हमने बहुत कुछ जान लिया है इसके बारे में एक साल में, लेकिन अभी भी अनप्रडिक्टेबल है। अभी भी पोस्ट कोविड, लॉन्ग कोविड को लेकर हमें बहुत कुछ ऐसा है जो नहीं मालूम है, और अभी बहुत कुछ ऐसा है जो अभी एस्टैब्लिश हो रहा है, स्टडीज़ के थ्रू मालूम चल रहा है कि क्या सिम्टम्स कॉमन है, क्या नहीं कॉमन है, what works, what doesn't work, और किन लोगों में क्या काम करता है। ये भी किसी को बहुत ज़्यादा परेशानी उठानी पड़ रही है कोविड से ठीक होने के बाद, कुछ लोगों को कुछ असर ही नहीं है। तो ये डिफरेंसेस को भी इस्टेब्लिश करने में काफ़ी टाइम लग लग सकता है, क्योंकि बहुत वेरिड है और बहुत हमारे हमारे शरीर के जो अलग अलग सिस्टम्स हैं, कार्डियोवैस्कुलर है, रेस्पिरेटरी है, इवन गैस्ट्रोइंटेस्टिनल है जो हमारी आंतें हैं, वो सारे अलग अलग सिस्टम्स पे अलग अलग तरीके के असर देखे जा रहे हैं, अलग अलग एज ग्रुप्स में असर देखे जा रहे हैं, कोमॉर्बिडिटीज़ में, जेंडर में। तो इन सब परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन को समझने में अभी हमें काफ़ी समय लग सकता है। लेकिन हमें एक चीज़ नहीं भूलनी चाहिए कि एक तो ये अनप्रेडिक्टेबल है, दूसरा जो लोग कोविड से निकल चुके हैं ठीक होकर, मतलब जो उनको भी लेकिन लॉन्ग कोविड के सिम्टम्स हैं, हमें उनको सपोर्ट करने के लिए चाहे वो डायग्नोस्टिक मेथड्स हों या या किसी भी तरह के ट्रीटमेंट्स हो, जैसे उनको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं, फेफड़ों की दिक्कत आती है, तो उसकी जो स्पेसिफिक जो ट्रीटमेंट्स हैं वो हमें अख्तियार करवाते रहना चाहिए, क्योंकि एज I said वो कितनी देर तक उनको ज़रूरत पड़ेगी अभी हमें नहीं मालूम, किस डिग्री तक ज़रूरत पड़ेगी वो भी अभी हमें नहीं मालूम। तो डॉक्टर्स की हेल्थ केयर की एक यही अप्रोच होनी चाहिए कि we have to be as supportive as possible. ये जो माइंडसेट है हमें बनाना चाहिए कि ये नहीं है कि हाँ हाँ अगर हम ठीक हो गए हैं तो दैट इज़ इट, एक बार कोविड से ठीक हो गए तो दैट इज़ इट, वो काम ख़त्म हो गया हेल्थ केयर का, ऐसा नहीं है। तो ये माइंडसेट हमें ज़रूर बना लेना चाहिए। पेशेंट्स ही नहीं, देखिए उनको काम पे जाने में भी दिक्कत आ सकती है, उनको फाइनेंशियल इश्यूज़ भी हो सकते हैं, उनको इमोशनल इश्यूज़ बहुत देखे जा रहे हैं, मेंटल हेल्थ में anxiety, post traumatic stress disorders, ये चैलेंजेस जो हैं ये भी बहुत बड़े हैं। और आने वाले समय में जो पहले वो भी हमें देखना है कि आने वाले समय में मेंटल हेल्थ के जो चैलेंजेस हैं वो और बढ़ सकते हैं, क्योंकि लॉकडाउन्स भी बढ़ रहे हैं, एक साल हो चुका है, लोग फ्रस्ट्रेट भी हो रहे हैं, नौकरियां जा रही हैं, यंगस्टर्स के करियर्स का कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो ये सब चीज़ें भी मेंटल हेल्थ को डिटीरियोरेट करने में कंट्रीब्यूट करती हैं। जो पहला पिछले वाला जो पैंडेमिक हुआ था उसमें हमें बहुत साल लग गए थे एक इंट्रैक्टेबल डिप्रेशन को समझने के लिए। तो अब ऐसी जो मेंटल हेल्थ नए इश्यूज आ रहे हैं उनको समझने में के लिए अगर हमें बहुत साल लगते हैं तो वो वो भी बहुत बड़ी बहुत बड़ा चैलेंज होगा। तो मेरा यही मानना है कि जो कोविड के बाद ठीक होने के बाद जो मरीज़ हैं उनकी केयर के लिए हमें multi disciplinary multi dimensional approach की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें फिजियोथेरेपिस्ट से लेकर रेस्पिरेटरी फिजियोथेरेपिस्ट से लेकर रेस्पिरेटरी फिजिशियंस और जो भी कार्डियो कार्डियोवैस्कुलर फिजिशियंस और और साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, फैमिलीज़ को सपोर्ट करने वाले, फाइनेंशियल इश्यूज़ को सपोर्ट करने वाले, ये सारे मल्टी डिसिप्लिनरी जो टीम है वो इसको पेशेंट्स को जो है वो हेल्प कर सकती है, which I think is going to be very very important in the long run.
Doctor, अब वैक्सीन आ गई है तो क्या इस पर उतना काम करने की ज़रूरत है या फिर नए स्ट्रेन्स के लिए भी तैयार रहना होगा?
जी देखिए, जो कोविड के अगेंस्ट लड़ाई है वो मल्टी डायमेंशनल है, वो शुरू से ही मल्टी डायमेंशनल रही है। उसमें एक साइड में तो हमें जैसे हम कहें कि पब्लिक से डील करने के लिए, प्रिकॉशंस को बनाए रखने के लिए हमें पब्लिक कैंपेन चलाते रहना पड़ेगा, इंस्पायर करते रहना पड़ेगा, लोगों को मोटिवेट करते रहना पड़ेगा वो प्रिकॉशंस को कंटिन्यू करने के लिए, नए नए ट्रीटमेंट्स, नई नई जो दवाइयाँ हैं उस पर रिसर्च ऑनगोइंग रहेगी, बीमारी को समझने की जो रिसर्च है वो भी अभी बहुत बड़े मात्रा में ऑनगोइंग है, पोस्ट कोविड को समझने के लिए जो रिसर्च है वो भी ऑनगोइंग है, और इन सब के लिए फंडिंग भी चाहिए होती है जो कि गवर्नमेंट्स को, प्राइवेट सेक्टर को, पब्लिक सेक्टर को बड़ी से बड़ी मात्रा में अवेलेबल करवानी चाहिए। जैसे कि हमने देखा कि वैक्सीन की ड्राइव में जब फंडिंग अवेलेबल हुई तो किस लेवल में एक साल के अंदर अंदर या डेढ़ साल के अंदर अंदर हमने चार पाँच बहुत ही बढ़िया वैक्सीन जो है वो मार्केट में आ गई हैं। तो funding plays a key role.
इसको फ्यूचर में इस, इसको डील करने के लिए। बात आपने करी कि वैक्सीन को जो आ गई है तो उसको हमें आगे कैसे लेके जाना चाहिए। देखिए, मेरे हिसाब से right now all governments vaccinate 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 करते रहना चाहिए। उनको बहुत जितनी टॉप स्पीड पे होता है पेशेंट्स को, अपने सॉरी सारी पब्लिक को वैक्सीनेट करना चाहिए, चाहे नए स्ट्रेन्स कोई भी आए, लेकिन जो हाथ में वैक्सीन्स हैं वो हमें लगा लेनी चाहिए, क्योंकि अभी ऑनगोइंग स्टडीज़ हैं कि अगर हमें वैक्सीनेशंस मिक्स के मैच भी करनी पड़े तो हम वो भी कर सकते हैं इन फ्यूचर। और अगर कुछ नए स्ट्रेन्स हैं जो वैक्सीन्स, करंट वैक्सीन्स को बाईपास कर रहे हैं तो हम बूस्टर डोजेज़ के साथ उनको टैकल कर सकते हैं। लेकिन हमें बेसिक जो वैक्सीनेशन है वो कर लेनी चाहिए, क्योंकि जो स्टडीज़ दिखा रही हैं कि वैक्सीनेशन के बाद जो सीवियर बीमारी है या हॉस्पिटलाइजेशन है वो बहुत बड़ी मात्रा में कम हो रही हैं। तो हम डेथ्स को और जो सीवियर मॉर्बिडिटी है जो कि पोस्ट कोविड के जो बुरे वाले जो जो हम कहें असर हैं उनको हम बड़ी मात्रा में कम कर सकते हैं अगर हम पहले तो टारगेट ग्रुप्स को, जो एट रिस्क वाले ग्रुप हैं उनको बड़ी से बड़ी मात्रा में वैक्सीनेशन कर दें और फिर बाकी सारी पॉपुलेशन को भी वैक्सीनेट कर दें, तो दैट इज़ टॉप प्रायोरिटी. जो नए स्ट्रेन्स आ रहे हैं उनको चलते, उनके चलते भी जो रिसर्च है उसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा फंडिंग करनी चाहिए। देखिए, आप कोई भी फील्ड ले लीजिए, चाहे वो मैंने पहले कहा वैक्सीन डेवलपमेंट का हो या स्पोर्ट्स का हो, क्रिकेट का हो। I mean cricket is a brilliant example. Funding जितनी गई आईपीएल जैसी चीज़ में, वो देखिए आज दस साल बाद क्रिकेट का क्या सीन है, तो it is all about funding. तो अगर फंडिंग रिसर्च में जाती है तो उसमें जो आने वाले स्ट्रेन्स होंगे उनको भी टैकल करने की, आ, की, की, की जो सोल्यूशंस हैं वो निकलते रहेंगे। तो in the long run I would say vaccinate, vaccinate, vaccinate and let's जो होता है कि डाटा हमें uh, साथ के साथ कलेक्ट करते रहना चाहिए वैक्सीनेशन का, और कीप फोकस ऑन के जो नए स्ट्रेन्स आ रहे हैं उनको हमें टाइमली पकड़ते रहना चाहिए और uh, जैसे जैसे वो आते जाएं वैसे हम वैक्सीन्स को भी अपडेट करते रहें।
तो ये थे डॉक्टर अविरल वत्स। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर। तो आज के कोरोना कवरेज में इतना ही। इसे हम हर गुरुवार और रविवार लेकर आते हैं। प्रोग्राम से जुड़ा आपका कोई सवाल हो, सुझाव हो, शिकायत हो, वो हमें लिख भेजिए। हमारा ईमेल है radio at the rate Aaj Tak dot com. अब आपसे मिलेंगे संडे को कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक और एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अपना और अपनों का ख्याल रखिए और सुनते रहिए Aaj Tak Radio.
ऐसा है खेल इस बात का है ये नहीं कि आप कितना कमाते हैं, खेल गुरु इस बात का है कि आप कितना बचाते हो। आप कैसे बचाएं? ये बैंक और बाजार की ये टेढ़ी मेढ़ी बातें गले तो उतरती नहीं है। अरे तो महाराज उनसे मिलिए ना, अपने मनी मैनेजर से। आपके बटुए से जुड़ी हर सलाह एकदम मुफ्त। और शायरी सुनिए, पैसे से जुड़ा है कोई भी शक, आस्क बेझिझक।
मनी मैनेजर, बात बचत की, हर शनिवार Aaj Tak Radio पर। पान बनाओ, कत्ता ज़्यादा रखना।